रुक्षेत्र के दौरे पर सीये मनहोलाल आज अधिकारियों के साथ बैठक करेंगे और बार किस सिथी पर भी मन्थन होगा ये बड़ी खबर आपको हम बता रहे हैं बार किस सिथी पर भी मन्थन किया जाएगा जो नुकसान हुआ है उसके आकलन को लेकर किस तरीके से रहत र राशी दी जाएगी या फिर कैसे एक बार फिर से जो काम है उन्हें शुरू किया जाएगा ये यहाँ पर देखने वाली बात है तो बड़ी खबर आपको बताने को रुक्षेत्र के दौरे पर सीये मनहोलाल आज रहने वाले हैं काफे खास उनका यह दौरा क्योंकि हाल ही म करणाल में भी हमने देखा पानी पानी सब हो गया था खबर पर अधिक जानकारी के साथ समादाता राजीव अरोडा हमारे साथ जुड़ चुके हैं राजीव देखे इस समय सरकार के कांधू पर ये जिम्मेदारी है कि किस तरीके से एक बार सब री ड्वेलेप्मेंट करके सब कुछ वैसा कर दिया जाए जैसा कि पानी आने से पहले था लेकिन काफे मुश्कले हैं इसको लेकर अब दौरा तो किया जा रहा है लेकिन दौरे की क्या कुछ हैं बिंदू इसको लेकर रहने वाले हैं जिसके तीपशिकर जिस तरह से जो है दर्मनगरी शुरूप खेतर की बात की जाए प्रोदेश के अन्यजितों कि साथ साथ यहां भी हालात बद से बदतर हुए थे मारंगंडा नधी की बात हो या उसके लावा कुछ दो देंस की बात हो तो यहां पर जो है काफी पानी ही पानी हो गया था और ग्राविन शेत्रों की बात की जाए तो ग्रामिन शेत्रों में जिसी लगबख 200 से 300 गाओं प्रभावित हुए थे उसके लावा शेरी शेत्र की भी जो दर्जन पर कालोनिया है वो भी जो जलमगन हो गई थी तो यह जो तमाम व्यास थी तमाम चूक थी इस पर तो नियंतर तो पालिया गया लेकि अब किस तरह से जो पुनरवास हो किस तरह से जो जिन लोगों का नुक्सान हुआ है उनके जो जख्मा पर जो है किस तरह से मरम लगाए जाए तो यह जब तमाम चीज़े हैं इन पर मंतन करने के लिए इन पर चिंतन करने के लिए जो आज मुक्यमंतरी का दोरा है अलाकि ज पर प्रक्राइब करने के लिए जो के मंतरी आज दनमगरी कुरुक्षेत्र आ रहे हैं बिलकुर आज एक साथ यह आप से जाना चाहेंगे कुरुक्षेत्र में कितना नुक्सान हुआ है नहीं कितना नुक्सान मिलेगा कितना अंकलन होगा ये तमाम तीजे जो है देखने वाली बात रहेंगी लेकिन जो प्रारंबिक तौर पर जो किसान है उनकी ये मांग है कि उन्हें चालिस हजार रवे प्रतियेकर के इसाथ से जो है मौज़ा दिया जाएगा तो इसको लेकर भी पेशपसा हुआ है देखने किसानों के साथ बैठा करेंगे ये बड़ी खबर आपको हम बता रहे हैं बार कि उससिती पर मन्थन किया जाएगा